याओ वाटसब गैस के साथ व्लोग स्वागत आप सबीकाद है राफ पर मैंस के 14 एपिसोड में जिन लोग ने भी अभी तक मेरे लास्ट वाले एपिसोड नहीं देखे मैंने तो वह देखो मैंने प्लेइलिस्ट प्रोवाइड की हुई है सो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं बिला किसी टाइम वेस्ट के सो गाइस लास्ट वाले एपिसोड में हम सब ने देखा कि पर्में एक अजीब सी जगावर पहुंच जाता है जहां पर वो देखता है कि उसके चारों और पानी है और थोड़ी देर बाद उसको एक खतरना कॉली आवाज आती है और पर्में उसका पीछा करने लगता है लेकिन जैसे ही पर्में उस जगावर पहुंच ता है वो देखता है कि उसके सामने एक जेल टाइप सा बना हुआ है और उसके अंदर से ही वो आवाज आ रहे थी थोड़ी देर बाद उस जील के अंदर से एक डीमन हाथ बहार निकलता है और पर्में को पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन पर्में किसी तरह से उस चीज़ से बच जाता है और उसके बाद पर्में और उस डीमन के बीच में एक कॉण्वरसेशन हाता है थोड़ी बाते होती है और उसके बाद आगे तो हम लोग देखते हैं की पर्में जमिन के ओपर लेटा हुआ था और हौश में आ गया था और बर्ड मैन और सारे पर्मैन उसके पास थे तो हम लोग देखते हैं कि बर्ड मैन और सारे पर्मैन पर्मैन को आपस हेड़कॉर्टर्स लेके जाते हैं हम लोग देखते हैं कि बर्ड मैन और सारे पर्मैन हेड़कॉर्टर्स पहुच गए थे पर्मैन को लेकर तो इसके बाद Birdman कहता है की पहले तो Birdman को Treatment Center लेके जाओ ओपर से जो इतने जूर सीगिरा था बहुत जाधा चोट आई होगी तो हम दोग देखते हैं की सारे Birdman's को Treatment Center लेके जाते है तो इसके बाद Birdman का पहले तो Treatment होता है और उसमें ये निकल कर आता है कि उसका एक हाथ फ्रैक्चर था जिस हाथ पर वो डीमन सील बना हुआ था तो इसके बाद बर्मैन का ट्रीटमेंट कम्प्लीट हो जाता है और हम लोग देखते हैं कि बर्मैन बेड के और पर लेटा हुआ था तो तब ही बर्मैन, ग्रैंड बर्मैन से कहते हैं कि सोव अभी सोय हुआ है इसको किसी तरह से बेहोस करते हैं और हमें देखना पड़ेगा कि इसके अंदर कौन सी चीज है जो इसको हिपनोटाइस कर रही है और कंट्रोल कर रही है बर्मैन के हाथ पर एक सिंबल बना हुआ है जो बस मैंने ही देखा है और किसी ने नहीं ये सिंबल कहा से है कुछ भी नहीं बता ये बस हमें पर मैन के दिमाग के अंतर जाक के पता चलेगा तो इसके बाद बर्मैन कहते हैं कि अभी इसको सोने दो वैसे भी इतना जदा टेंशन देने की ज़रूरत नहीं है चलो सर रिलैक्स करने के लिए चली जाते हैं और बाके सारे पर मैंस भी रिलैक्स कर रहे थे कुछ लोग खेल रहे थे कुछ लोग ट्रेनिंग कर रहे थे लेकिन उन में से कोई एक जो कुछ भी नहीं कर रहा था बस एक गहरी सोच में डुबावा था इचिरो जो कि उस टाइम में बहुत ज़ादा डरा हुआ था जब उसने पर्मैन की स्वार्ड को छुआ था वो एक अलगी जगा पर पहुँच गया था इचिरो सोच रहा था कि पर्मैन को किस चीज ने हिपनोटाइस किया हूँ कौन कंट्रोल कर रहा है पर्मैन को कि लग रहा है कि उस जगहा पर ही कुछ तो प्रॉबलम है कुछ तो गडबड़े वहाँ पर क्योंकि पर्मैन वहाँ पर तीन बार जाकर होश खो बैटा था मुझे वहाँ पर जाकर चेक करना पड़ेगा किसी को भी पता नहीं चलना चाहे कि मैं वहाँ पर जा रहा हूँ तो इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इचिरो उस जगा के लिए निकल जाता है लेकिन कलती से मिशेल इचिरो को देख लेती है और कहती है कि यह अब कहा जा रहा है और मिशेल इचिरो का पीछा करने लगती है तो हम लोग देखते हैं कि इचिरो उस जगा पर पहुच जाता है और वहाँ पर पहुचने के बाद इचिरो उस जगा के पास पहुचता है जहाँ पर परमैन हिपनोटाइस हुआ था और वहाँ पर पहुचने के बाद इचरो कहता है कि इस जगा पर पर्मैन हिपनोटाइस हुआ था मुझे इस जगा को वापस से चेक करना पड़ेगा कुछ न कुछ तो गड़बढ़ होगी इस जगा पर तो Ichiro उस जगा को चेक करने लगता है लेकिन उसको कुछ भी नहीं मिलता लेकिन Ichiro को तभी एक डाउट आता है परमैन जिस जगा पर खड़ा था उस जगा पर कुछ तो गढ़बड होगी हम लोग देखते हैं कि Ichiro उस जगा के ओपर खड़ा हो जाता है लेकिन उसको कुछ भी महसूस नहीं होता और तब ही इचरो बोलता है कि यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है लेकिन परमैन के हाथ पर जो डीमन सील बना हुआ है वो जाना पेचाना सथा कहाँ पर तो देखा हुआ है मैंने वो सील लेकिन कहा वो याद नहीं आ रहा मुझे लेकिन बस मैंने ये बहुत लोगों से चुपाया रखा है कि मेरे अंदर भी एक डीमन पावर है लेकिन वो अभी तक मेरे अंदर अनलॉक नहीं है और जल्दी वो अनलॉक भी हो जाईगी तो तभी इचिरो कहता है कि यहाँ पर रुखने का भी कोई भी फाइदा नहीं है मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा तो हम लोग देखते हैं कि इचिरो जैसे ही पीछे मुरता है अचानक से ही वहाँ का मौसम बदल जाता है और इचिरो एक अलग सी जगह पर पहुँच जाता है और वहाँ पर पहुचने के बाद वो कहता है कि यह कौन सी जगह है यह में कहा आ गया क्या परमैन भी इस जगह पर आया हुआ था और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि अचानक से ही इचिरो के सामने खुद इचिरो खड़ा था और वो इचिरो से खहता है कि है इचिरो तुम भोल तो नहीं गये न तुमारा असली मकसद क्या है तो तभी इचिरो खहता है कि नहीं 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 वो सब कुछ मुझे याद दिलाने की कोशिश मत करो जो मैं कब से बहुनना चाता हूँ और वैसे तुम कौन हो, मुझे सच बताओ, तो तभी वे दूसरा वाला इचे रखना काई कि तुमारे अंदर की काली शक्ती बोड़ रहूं मैं, वैसे तुम्हारा असले मकसद तुम्हे पता होगा, तुम पर्मेन क्यों बने थे, तुम्हे उस बंदे को डूनना है ना, जिस इसके हाथ पर है, उसने ही तुम्हारे फैमिली को मार दिया, तो तब ही इचे रो हापते होए खहता है की, नहीं, यह कैसे पॉसिबल है, यह डिवन सील, मैं मिक्सो के हाथ पर देखा था, तो इसके बाद वे दूसरा इचे रहता है की, तुम्हे आगर आगे बढ़ना है, तो जाओ, अपने दोस्त को मार दो, तो इसके बाद इचे रो पूरा पसीने से भीग गया था, वो पूरा डरा हुआ था, उसको पता नहीं चल रहा था की, यह सब कुछ क्या हो रहा है उसके साथ, और थोड़े देर बाद इचे रो के अंदर, वो पावर अनलोक हो जाती है जो कब से छुपी हो थी, देमन ब्लैक आए, इचे रो के आखे पूरे के पूरे काले हो जाते हैं, बस बीच में का पाट सफेद रहता है, और उसके आखों से धुआ भी निकल रहा था, और थोड़े देर बाद अचानक से ही, इचे रो वापस से ओरिजिनल वर्ल्ड में आ हुआ था, अब मैं क्या करूं, जल्दे से यहां से निकलना पड़ेगा, और इचे रो जैसे वहां से निकलने वाला होता है, तो तभी इचे रो देखता है कि मिशेल उसको देख रही थी, और डरी हुए थी, उसके आखे देखकर, क्योंकि वो पूरा का पूरा डीमन लग तभी मिशेल कहते ही कि इचे रो यह तुम ही हो ना, तो तभी इचे रो कहता ही कि यह क्या हो गया, इसने मुझे देख लिया, इसको सब कुछ पता चल गया, कि मैं एक डीमन हूँ, तो तभी जल्दी से इचे रो मिशेल के उपर अपनी पावर का यूज करता है, डीमन माइ कर दिया मैंने यह बेहुश केसे हो गई बस यह होश में आने के बाद किसे को कुछ भी बताना नहीं चाहिए मैं यहाँ पर रुखता हूँ जब तक यह होश में नहीं आ जाती तो थोड़े देर बाद मिशेल वापस से होश में आ जाती है और कहते हैं कि यह मैं कहा पर आ गई और यहाँ पर क्या हुआ था? मिचिरो तुम यहाँ पर क्या कर रहा हो? तब ही इचिरो कहते हैं कि अच्छा हुआ ये सब कुछ गूल गई खूल बात नहीं, अब मैं इसको वापस हेड़कॉर्टरस लेके जाता हूँ आँ मिचेल, तुम यहाँ पर कब से भेश पड़ी थी? शायद तुम किसी पेड़ से टकराए होगी मैं तुमें ही डूनने आया था यहाँ पर चलो वापस हेड़कॉर्टरस में परमान को हमारी ज़रूरत है तो गाइस अगर आपको यह वाला एपिसोर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपको मिलेंगा अपने नेक्स्ट वाले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई झाल नाओ बटरू नेक्स्ट पर में आपकोो जाओव एइपाओवदो टॉस पUडेैन आपको को पड़ा हो बाईक्स्ट पमeursण झाले को पस्ते हैं